हलो फ्रेंड्स मीना कुक्स में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे है पालक पनीर पालक पनीर बनाने के लिए हमने लिया है ये तीन टेबल स्पून ओईल है एक मिडियम साइज प्याज है जिसे हमने बारिक कट करके लिया है आठ डस लसन की कलिया है जिसे भी हमने बा पागनुसर लगेगा, 1500 ग्राम पनीर लिया है और एक टीजपून हमने गरम मसाला लिया है, तो आईए पालक पनीर बनाना शुरू करते हैं, पालक पनीर बनाने के लिए पहले हमें पालक को बॉल करना पड़ेगा, इसके लिए मैं पहले ग्यास आन करते हूं, और उसमें दो ग्लास पानी राते हूं, पानी ज्यादा नहीं लेना है, पानी गरम होने के बाद उसमें हम पालक डालेंगे, अच्छे से दो लेना है, नमक के पानी से दोना है उसको, अभी हमारा पानी गरम हो चुका है, तो उसमें हम ये पालक डालते हैं, उसके साथ में हमें तीन-चार हरी मिर्ज डालनी है और आठ बेस लसन की तलिया डालनी है ज्यादा पानी नहीं लेना है हमें कि वह पानी बाद में हमें यूज नहीं आता दो मिनिट के लिए पालब को हमें घरम पानी में रखना है पालक बॉल हो चुका है अब हम गैस ऑफ करते हैं यह मैंने पानी लिया है उसमें मैंने बख डाला है मुझे ब्लांचिंग करना है पालक को और हरी मिर्च और लसन को तो मैं यह उसमें डाल लेती है पानी हमें यूज नहीं करना है यह मैंने पालक, हरी मिर्च और लसन सबको इसमें डाल लेती है इसको वर्फ के बानी में रखा है इसको अभी मैं नीचोड के लेती हूँ थोड़ा सा ही नीचोड के लेती है अब यह करना है यह करके मुझे मिक्सी में प्यूरे बनाना ही इसके साथ मिर्च और लसन भी लेना है अभी मैं मिक्सी में इसको प्यूरे बाना है पालक पनीर बनाने के लिए चाहिए ऑईल तीन टेबल स्पूल, विडियम साइस प्याज है, जो मैंने बारिक काट के लिए है, लसन है आट डस का लिया, जो भी मैंने कट करके लिए है, स्वाधा नुसम नमक है, पनीर है देड सो ग्राम और गरम मसाला, एक टी स्पूल, और यह पालक हरी मिर्च और लसन का फ्योरी है, जो मैंने मिक्सिमेस निका राएंगे, अभी मैं ग्यास ओन करती हूँ, और उसमें यह जो मैंने ओईल लिया है बोडाती हूँ, यह ओईल मैंने ज्यादा लिया है, क्यूंकि मुझे उसमें पनीर को थोड़ा सा फ्राइ करना है, अब मैं उसमें यह सब पनीर रालती मूँ, जो मुझे थोड़ा सा फ्राइ करना है, अब मैं उसमें निकाल लेती हूँ, अब मैं उसमें निकाल लेती हूँ, अब मुझे इतना ओयल नहीं चाहिए, सबजी के लिए थोड़ा सा काम कर लिती हूँ, इसमें मैं अभी यह प्यास डाल के लिए, और इसके साथ में ही यह लसन को डालती हूँ, पालक का और लसन का कॉंबिनेशन बहुत अच्छा रहता है, प्रटेस बहुत अच्छा आता ह प्यास को एकदम बारिक काटना है, और लसन को भी बारिक ही काटना है, हम यह जो प्यूरे बनाया था, वो उच्छा में डालती है, मैं अभी नमक डालती हूँ, स्वादन उसर नमक डालना है, हरी सबजी में अल्रेडी नमक की मातरा रहती है, इसलिए थोड़ा कम नमक डालना है, और एक चमच मैंने गरम मसाला लिया है, जो मैं उसके ऊपर लालना है, यह मिक्सी में थोड़ा पालक जिसमें बॉइल किया था वो पानी है, उसे डाल रही है, यह मैं उसमें आड़ कर दें, हमें ज्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, थोड़ा लटपटा ही चाहिए, यह पनील डाल रही हूं, जो मैंने फ्राइ करके लिया है, इसको भी मैं इसके साथ में, आड़ कर देते हूं, अभी सिर्फ 2-3 मिनी हमें यह दोणों साथ में पकने देना है, पर हमारी पालक की सबजी तयार हो गई है, पालक पनीर की सबजी तयार हो गई है, जिससे मैंने सर्विंग डीश में निकाला है, उसके उपर मैं यह इस भी अच्छा आता है, और दिखने में भी अच्छा दिखता है, हमारी पालक पनीर की सबजी बहुत यह अच्छी बनी है, अगर मेरी यह रेसिपी अपको पसन आती है, तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंस के साथ शेर कीजिए, और मेरे चानल को सब्स्क्र कीजिए, थैंक यू